बेदर्दी से प्यारो बरसात की धुन सौंग के बाद गुर्मीत लेकर आ रहे हैं एक और हाटब्रेक सौंग जबिन नाटियाल की आवाज सुनने को मिलेगी सौंग में जानिये पूरी अपडेट इस वीडियो में जहां दोस्तों टीवी एक्टर गुर्मीत चौदरी जो की टीवी सीरियल के बाद कई सारी फिल्मों में भी हमें देखने को मिल चुके हैं कोई आपसा, खामोशी, वज़ा तुम हो और पल्टन जैसी मूवी में भी गुर्मीत हमें नजर आ चुके हैं तुम ही गुर्मीत चौदरी इन दिनों म्यूजिक वीडियो में भी नजर आ रहे हैं जहां दोस्तों बताना चाहेंगे साल 2021 में गुर्मीत के दो जबर्दस्म्यूजिक वीडियो रिलीस किये गए हैं और वो दोनों ही म्यूजिक वीडियो सोजल मीडिया पे जम कर वारल हुए थे चाहे वो बेदर्दी से प्यार सौंग हुआ या फिर बरसात की धुन दोनों ही सौंग दर्सकों को काफी पसंद आये थे तो वहीं सौंग को जुबी नौटियाल ने अपनी शांदार आवाज दी थी जिसकी वज़ा से ये सौंग और ब्लॉग बास्टर हो गया था तो वहीं अब जुबी ने एक और म्यूजिक वीडियो लेकर आ रहे हैं जिसमें हमें एक बार फिर गुर्मी चौधरी नजर आएंगे साथी इनके अलावा दो और भी कलाकार हमें देखने को मिलेंगे जहां दोस्तों पिंक वीला की रिपोर्ट की अनुसार इस म्यूजिक वीडियो में गुर्मी चौधरी के साथ अरजुन बिजलानी और कशीका कपूर भी नजर आएंगी बताना चाहेंगे दोस्तों कि इस सौंग के शूट से कुछ वीडियो और फोटोस भी सोसल मीडिया पे वारल हुए थे जहां हमें ये तीनों ही कलाकार देखने को मिल रहे हैं इस सौंग की शुटिंग नैपाल में की गई है जहां हम इस म्यूजिक वीडियो में नैपाल की हसीन वादिया भी देखने को मिलेंगी ये सौंग एक हार्ट ब्रेक, सौंग रहने वाला है जिसमें हमें एक ट्रेंगल लव स्टूरी देखने को मिलेगी बता दे छले दोस्तों कि सॉंग को जहां जुबिन नौटियाल ने अपनी शांदार आवाज दी है जबकि सॉंग को डारेक किया है आसिस पंडा ने तो वहीं सॉंग को प्रड्यूस कर रहे है T-Series जो की काफी बहतरीन सॉंग रहने वाला है बात आती है सौंग की रिलिज डेट की तो इस सौंग की अभी ऑफिशियल अनौस्मेंट होना बाकी है पर खबरों की माने तो इस सौंग को नेक्स्ट येर यानि की जनवरी या फरवरी में रिलिज कर दिया जाएगा तीसरीज के ऑफिशियल यूटूब चैनल पे तो दोस्तों आप कितना एक्साइटेड है गुर्मी चौधरी और जुबी नौटियाल के अपकमिंग सौंग को सुनने और देखने के लिए कामेंट में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दे और ऐसी चटपटे गॉसिप नियूज देखने के लिए हमारे चैनल गॉसिप आला को सस्क्राइब भी कर लें